हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा 4 और 5 गणित विषय की workbook 2023-24 के आकलन पत्र 7 को हल करना सीखेंगे। देखो बच्चों, पहला प्रश्न नीचे दिया गया है कि नीचे दिखाई गई घड़ी में क्या समय दिया हुआ है। इस घड़ी के अंदर आपको क्या समय देखने को मिल रहा है वो आपको बताना है। तो देखो बच्चों, ये जो छोटी सुई है ये किसको बता रही है? ये जो छोटी सुई है ये बता रही है घंटे को, और जो बड़ी सुई है बच्चों ये किसको बता रही है? मिनट को। तो बच्चों यहाँ पर नौ बजकर, ठीक है, कितनी मिनट हुई है? पंद्रह मिनट। कितनी हुई है बच्चों? नौ घंटे और पंद्रह मिनट। ठीक है, घड़ी में क्या समय है? नौ घंटे और पंद्रह मिनट। अगला बच्चों दूसरा है, लंबाई का कौन सा माप सबसे बड़ा है वो आपको बताना है। इनमें से लंबाई का कौन सा माप सबसे बड़ा है वो आपको बच्चों बताना है। देखो बच्चों, यहाँ पर सबसे जो बड़ा माप है वो है बच्चों तीन सेंटीमीटर। कौन सा है बच्चों? तीन सेंटीमीटर सबसे बड़ा माप है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या यहाँ पर एक, दो और ये तीन है। ठीक है, यहाँ पर गलती से दो छपा है, ये कितना है? तीन। तो बच्चों देखो 500 ग्राम का कितनी बार जोड़ हो रही है? चार बार। तो बच्चों देखो 500 ग्राम और 500 ग्राम कितना हो गया बच्चों? 1000 ग्राम। 1000 ग्राम का मतलब कितना है बच्चों? एक किलो। और ये 500 ग्राम और ये 500 ग्राम कितना हो गया? एक किलो, यानी कि 1000 ग्राम। तो एक किलो और एक किलो बच्चों कितना हो गया? दो किलोग्राम। ठीक है, आगे बच्चों प्रश्न संख्या चार, यदि एक चॉकलेट चौबीस रुपए की है तो तीन चॉकलेटों का कुल मूल्य कितना होगा? तो बच्चों देखो हम क्या करेंगे, तीन गुणा चौबीस, भाई एक चॉकलेट का मूल्य कितना है? चौबीस रुपए। तो तीन का मूल्य कितना होगा? तीन गुणा चौबीस। तो बच्चों तीन का गुणा चौबीस से करेंगे तो कुल कीमत कितनी होगी? बहत्तर रुपए। आगे बच्चों प्रश्न संख्या पांच, निम्नलिखित सवालों का जवाब दे। पहला प्रश्न है, ऊपर दिखाई गई घड़ी में क्या हम बता सकते हैं कि यहाँ दिन है या फिर रात है? हाँ या नहीं लिखे। ऊपर दिखाई गई घड़ी में क्या हम बता सकते हैं कि यह दिन है या फिर रात है? तो बच्चों देखो यहाँ पर कितने बजे हैं, यहाँ पर बच्चों दो ब-, एक बजकर पचास मिनट हुई है। कितना समय हुआ है? एक बजकर पचास मिनट। तो बच्चों इस घड़ी को देख के हम ये नहीं बता सकते कि ये सुबह का समय यानी दिन का समय है या रात का। तो बच्चों हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? नहीं। क्या लिखेंगे बच्चों? नहीं। आगे बच्चों घड़ी में क्या समय है? तो बच्चों मैंने वो घड़ी में समय बता दिया कि एक बजकर पचास मिनट हुई है। कितना हुआ है बच्चों? एक बजकर पचास मिनट।
कितना समय हुआ है? एक बजकर पचास मिनट। ठीक है, आगे बच्चों प्रश्न संख्या छह, सही जवाब चुने। सुबह के ग्यारह बजकर उनसाठ मिनट के तुरंत बाद क्या आता है? तो बोल रहा है कि सुबह के ग्यारह बजकर उनसाठ मिनट उसके तुरंत बाद क्या आता है, ए एम या पी एम? तो बच्चों ये आपको बताना है। तो देखो बच्चों मैं आपको समझाता हूं ए और ए एम और पी एम का मतलब क्या होता है। ठीक है, तो बच्चों सबसे पहले हम बात करें अगर ए एम की, किसकी बात करें बच्चों? ए एम की। तो बच्चों जो ए एम का मतलब होता है वो होता है बच्चों रात के बारह बजे से, रात के बारह बजे से दोपहर बारह बजे तक। ठीक है, रात के बारह बजे से दोपहर बारह बजे तक, ये क्या होता है बच्चों? ए एम। क्या होता है? ए एम। ठीक है, और दोपहर के बारह बजे के बाद, ठीक है, पीएम का मतलब क्या है? दोपहर के बारह बजे से, दोपहर के बारह बजे से रात बारह बजे तक, ये क्या होता है? पीएम। ये आपको ध्यान रखना है। तो बच्चों देखो ग्यारह बजकर उनसाठ मिनट दो क्या है दोपहर का, तो उसके बाद क्या शुरू हो जाएगा? बारह पीएम। क्या शुरू हो जाएगा बच्चों? बारह पीएम शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा ऑप्शन नंबर ब। आगे बच्चों प्रश्न संख्या सात, पांच पांच के अंतराल में पैटर्न को आगे बढ़ाना है आपको। क्या करना है बच्चों? पांच पांच के अंतराल में पैटर्न को आगे बढ़ाना है। तो बच्चों पांच दस पंद्रह बीस, यानी पांच का पहाड़ा बोलना है, फिर पच्चीस, फिर तीस, फिर पैंतीस, फिर चालीस, फिर पैंतालीस और फिर पचास। आगे बच्चों तैतालीस और पांच अड़तालीस, अड़तालीस और पांच तिरपन, तिरपन और पांच अट्ठावन, अट्ठावन और पांच तिरसठ, तिरसठ और पांच अड़सठ, अड़सठ और पांच तिहत्तर, तिहत्तर और पांच अठहत्तर, अठहत्तर और पांच तिरासी, तिरासी और पांच अठासी। ठीक है, आगे बच्चों प्रश्न संख्या आठ, यहाँ पर कितने की कूद हो रही है उसके आधार पर आगे की संख्या लिखिए। देखो बच्चों कितने की कूद हो रही है, दो दो अंकों की, इक्यावन के बाद तिरपन, तिरपन के बाद पचपन, पचपन के बाद सत्तावन, सत्तावन के बाद उनसाठ, उनसाठ के बाद इकसठ, इकसठ के बाद तिरसठ और तिरसठ के बाद बच्चों पैंसठ। ठीक है, तो इस तरह हमने बच्चों आकलन पत्र पांच के, तो इस तरह बच्चों हमने आकलन पत्र सात के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।